बाइबल में याकूब चार दो में लिखा है, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। याकूब चार की ओर चलते हैं, मैं चाहती हूँ आप पहला वचन देखें। आप में से कितने अभी से सोच रहे हैं कि वे उतना नहीं मांगते आए जितना उन्हें मांगना चाहिए? <laughs> बहुत से लोग परमेश्वर के साथ अपनी चाल में बहुत दुखी होते हैं क्योंकि वे शरीर के कामों में लगे रहते हैं। मैं हर वक्त शरीर के कामों में पड़ी रहती थी और शरीर के काम काम नहीं करते, वे ऐसे काम होते हैं जो काम नहीं करते। आप केवल अपने को थका देते हैं, अपने बच्चों को बदलने की कोशिश में, अपने साथी को बदलने की कोशिश में, कोशिश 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 कोशिश। पर क्या आप विश्वास कर रहे हैं? हमें विश्वासी कहते हैं क्योंकि विश्वासियों से विश्वास करने की अपेक्षा होती है, वरना हमें कोशिश करने वाले कहते हैं। हर चीज के लिए कितना अद्भुत जवाब। आपको जो चाहिए हो, आपको जो चाहिए हो, हम सप्ताह के प्रत्येक दिन चौबीसों घंटे मांग सकते हैं, हमें जिसकी भी आवश्यकता हो। हमें कभी व्यस्त होने का सिग्नल नहीं मिलता। आपको जो भी चाहिए वो मांगो। आप यीशु के नाम में मांगो और वे आपकी सुनेंगे और आपको जवाब देंगे। अनबन लोगों के जीवनों में बहुत बड़ी समस्या और वे शायद प्रार्थना सुनी जाने वाली सबसे बड़ी बाधाओं में से एक है। लोग लड़ते हैं और बहस करते हैं, घरों में अशांति होती है, गिरजे में लोगों की आपस में नहीं बनती, गायन दल में नेता पादरी से क्रोधित हैं और गवैये नेताओं से क्रोधित होते हैं, और वहां बैठी हुई कोई बहन आराधना का मार्गदर्शन करना चाहती है और हर ओर अनबन होती है। कितने ये कहते हैं कि ये कहना काफी सही है कि दुनिया में बहुत अनबन फैली है और ये एक बहुत खतरनाक चीज है। जी हाँ, ये कोई छोटी मोटी समस्या नहीं है, दरअसल ये आत्मिक है। विश्वासियों के लिए सबसे खतरनाक चीजों में से एक। इसलिए यीशु ने कहा, मैं तुम्हें अपनी शांति दे जाता हूं। सो हमारे पास शांति है, ये हम पर निर्भर है कि हम उसे इस्तेमाल करें। परमेश्वर ने हमें एक इसलिए प्रार्थना करने का विशेष अधिकार दिया है ताकि हमें चिंता न करनी पड़े। फिलिप्पियों चार के अनुसार किसी भी बात की चिंता मत करो, किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारा निवेदन प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएं, तब वे शांति जो समझ से बिल्कुल परे है तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। जिस पल ही कुछ घटी तो प्रार्थना करो, अपनी सांसों में परमेश्वर के आगे प्रार्थना करो। उसके लिए किसी विशेष मुद्रा की आवश्यकता नहीं, आपको किसी विशेष स्थान की जरूरत नहीं है, सिर्फ प्रार्थना करें। पर मैं ये स्वीकार करूंगी और मुझे विश्वास है कि आप में से बहुत से बिल्कुल यही बात कहेंगे कि चाहे आप नियमित गिरजे जाते हैं, चाहे मैं भी नियमित गिरजे जाती थी, मैं दरअसल गिरजे में एक मार्गदर्शक थी, फिर भी मेरे जीवन में बहुत अनबन थी। और याकूब चार एक के अनुसार तुम में लड़ाइयां और झगड़े कहां से आ गए? अनबन और विवादों का क्या कारण है? हम क्यों मित्रतापूर्वक नहीं रह सकते लोगों के साथ? बहुत से लोग दुखी क्यों हैं? जानते हो, बहुत कम मसीही पूर्णकालीन प्रसन्न मसीही होते हैं। मैं पूर्णकालीन प्रसन्न रहने वाले <laughs> मसीहियों की बात कर रही हूं, आंशिक नहीं। हम तालियां बजा सकते हैं, प्रसन्नता से कूद सकते हैं जब हम गिरजे जाते हैं, वहां पर आराधना का दल संगीत बजा रहा होता है, वही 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 वो वो वो। पर मैं पूर्णकालीन प्रसन्नता की बात कर रही हूं, पूर्णकालिक प्रसन्नता। तूफान, दुखों में प्रसन्न, तूफान बीत जाने के बाद प्रसन्न, हर समय प्रसन्न। वचन दो कहता है, इसका कारण यह है, क्या आप तैयार हैं? तुम लालसा रखते हो और <laughs> तुम्हें मिलता नहीं, तुम हत्या और डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर सकते, तुम झगड़ते हो और लड़ते हो और ये सुनिए, तुम्हें इसीलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम्हें इसीलिए नहीं मिलता। <laughs> इसको जरा फिर से सुन लीजिए, तुम्हें इसीलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। ओ हे प्रभु, तुम्हें इसीलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। यदि आप किसी को आशीष मिलती देखें तो उनसे ईर्ष्या करने और बुरा रुख अपनाने की बजाय आपको उनके लिए प्रसन्न होना और परमेश्वर से यह कहना चाहिए, मेरे विचार से ये सचमुच बढ़िया है, मुझे भी इससे आनंद मिला था। परमेश्वर, यदि आप कभी मेरे लिए ये करेंगे तो मैं आनंदित होऊंगा, पर मैं प्रसन्न हूं। हमें कई बार अपने से कहना पड़ता है, मुझे प्रसन्न रहने के लिए भी प्राप्त करना आवश्यक नहीं है, मैं इस वक्त प्रसन्न हूं। हम सभी को याद रखना है कि हम परमेश्वर के सामने एक व्यक्ति हैं और उनके पास हमारे जीवन के लिए एक व्यक्तिगत योजना है और वे सभी के जीवन में सभी कुछ एक तरीके से नहीं करते हैं। हमारे आराधना के मार्गदर्शन फिल आज यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं, वे कमाल के गायक हैं, पर मैं आपको एक बात बता सकती हूँ, दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो उनकी जगह पर गाना चाहते होंगे, पर उन्हें कभी वे करने का मौका नहीं मिलेगा जो फिल को मिला है। क्यों हम लोग इस तरह सोचते हैं, क्यों परमेश्वर, मैं क्यों नहीं? क्योंकि परमेश्वर परमेश्वर हैं और हम केवल इतना कह सकते हैं क्योंकि परमेश्वर परमेश्वर हैं, और वे जो करते हैं उन कारणों से करते हैं जो हमें हमेशा पता नहीं होते। मैं नहीं जानती मैं क्यों लोग हमेशा पूछते हैं, आपके विचार से आपकी सेवकाई इतनी बड़ी कैसे हुई, इसका क्या कारण है, ऐसा होने का क्या कारण है, ऐसा क्यों हुआ। मैं इसके कुछ जवाब नहीं दे सकती, मैं नहीं जानती। सच बात यह है कि ये परमेश्वर हैं। हमें शांति मिल सकती है यदि हम ये कहना आरंभ करेंगे, सच कहता हूं परमेश्वर, मुझे विश्वास है कि सब आपके नियंत्रण में है और यदि आप चाहते हैं कि मैं वो करूं तब आप मेरे जीवन में वो घटित करेंगे। कम ऑन, मैं चाहती हूं कि यहां से जाने पर कुछ लोगों को थोड़ी शांति हो। तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। मांगो और प्राप्त करो ताकि तुम्हारा आनंद पूर्ण हो। मैं प्रसन्न हो सकूंगी यदि मेरे पति नहीं बदलेंगे। बिल्कुल नहीं, पर एक बात सुन लीजिए, मैं भी यही सोचती थी और मेरे पति बदले नहीं। वो सचमुच नहीं बदले। देखा जाए तो उनमें पहले से ही इतने दोष नहीं थे। मैं ही यह सोचा करती थी कि उनमें बहुत सारे दोष हैं और मैं उन्हें बदलना चाहती थी। आखिरकार मैंने जाना कि मुझे अपने आनंद की जिम्मेदारी लेनी चाहिए और किसी और को मुझे प्रसन्न रखने का काम देना बंद करना चाहिए। आमीन। देव बहुत गोल्फ खेलते थे और मुझे ये अच्छा नहीं लगता था कि वे गोल्फ खेलते थे। वे अभी भी गोल्फ खेलते हैं और अब वे उससे अधिक गोल्फ खेलते हैं जितना उन दिनों खेलते थे। वे हर समय गोल्फ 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 खेलते रहते थे। वे गोल्फ देखते थे और फुटबॉल देखते थे, हॉकी और सॉकर और क्रिकेट, जो भी आ रहा हो वे देखते हैं और मैं प्रसन्न होती हूं। मैं प्रसन्न होती हूं। मैं प्रसन्न हूं क्योंकि हमारा विवाह हुए साढ़े तिरालीस वर्ष हो गए हैं और अब जब वे ये सब देखते हैं मुझे अपने लिए समय मिलता है। मैं प्रसन्न हूं। आमीन। तुम्हें इसलिए नहीं, मैं ऐसे ही प्रसन्न नहीं रह सकती यदि मेरे बच्चे नहीं होंगे। ओह, जब तक मेरा बच्चा बड़ा होकर अपने घर नहीं चला जाता मैं प्रसन्न नहीं रह सकती। यदि मेरा बड़ा घर नहीं होगा तो मैं प्रसन्न नहीं हो सकती। मैं प्रसन्न नहीं रह सकती यदि मुझे हर सप्ताह वो काम न मिले जो मैं करती हूं। तुम्हें इसलिए नहीं मिलता क्योंकि मांगते नहीं। मांगो उसे परमेश्वर के हवाले करके। ये कहो, परमेश्वर मुझे आप पर विश्वास है, यदि मेरे भाग्य में ये मिलना लिखा है तो आप सही समय पर वो देने वाले हैं और तब तक मैं प्रसन्न रहूंगा क्योंकि मैं यहां आपकी सेवा के लिए हूं, आपकी सेवा के लिए। आमीन। अपने साथ में बैठे व्यक्ति की ओर मुड़कर कहो, मांगो। ठीक है, इफिसियों तीन बीस के अनुसार अब जो ऐसा सामर्थ्य है कि हमारी विनती और समझ में कहीं अधिक काम कर सकता है, उस सामर्थ्य के अनुसार जो हम में कार्य करता है। क्या यहाँ कोई है जो ऐसी कुछ बातें सोच सकता है जिस पर वो, वो उसका छोटा सा प्रोजेक्ट है जिस पर <laughs> आप किसी व्यक्ति पर काम करते आए हैं पर आप उनके लिए बहुत प्रार्थना नहीं करते? सच बताइए, देखिए झूठ मत बोलिए। मांगो, अपनी चिंता त्यागो। अब प्रार्थना की जिस दूसरी बाधा के बारे में हम बात करेंगे वो है गुप्त पाप। देखिए, हमें इस बात को स्वीकार करना है और हमें बाइबल के कुछ विशेष वचनों को सुनकर उनसे काम करवाने की कोशिश करनी है, परमेश्वर के वचन से पूर्ण मशवरा लेकर। माना कि हम पाप करते हैं, पर परमेश्वर का धन्यवाद कि हमारे पास एक जवाब है। हर मसीह के पास एक जवाब है, एक तत्काल जवाब जब भी आप कुछ गलत करें, और वो ये कि उसे स्वीकार करें, इकरार करें, परमेश्वर की क्षमा प्राप्त करें और बदलने और दोबारा वो न करने का इरादा बनाएं। यदि परमेश्वर आप पर अनुग्रह करके आपकी सहायता करेंगे और शक्ति देंगे। पर आप ऐसी बातों को अनदेखा नहीं कर सकते। मैं बातों को अनदेखा नहीं कर सकती। मसीहियों के दुखी होने के सबसे महान कारणों में से एक है कि उनके दिलों में बातें छिपी होती हैं और वे ढोंग करते हैं। हर रविवार वे प्रसन्न मसीह चेहरा लगाते हैं। मैं आपको अब केवल एक बात बताऊंगी। यदि आप हर रविवार गिरजे जाते हैं और पूरा सप्ताह आपके घर में झगड़ते रहते हैं और आप प्रार्थना करके और सोचते हैं कि आपकी प्रार्थना क्यों नहीं पूरी हो रही, अच्छा होगा कि आप इकरार करना आरंभ कर दें, अपने घर से अनबन निकालना आरंभ करें, वे बनना आरंभ करें जो शांति बहाल करता है और शांति बनाए रखता है। तब परमेश्वर आपकी प्रार्थनाएं पूरी कर सकते हैं। प्रभु, मुझे वे सब वर्ष याद है जब मैं हर रविवार सुबह गिरजा जाते वक्त सारा रास्ता झगड़ती रहती थी और फिर सोचती थी मेरी प्रार्थना क्यों पूरी नहीं होती। इतनी मूर्खता, ये सचमुच बहुत बड़ी मूर्खता थी, पर मुझे तब ज्ञान नहीं था। मैं बाइबल के केवल वे अंश सुनती थी जो मुझे अच्छे लगते थे। मैं केवल वे अंश चुनती थी जिनके द्वारा कुछ प्राप्त कर सकती थी। ये बिल्कुल सच है। मैं वो हिस्से नहीं चुनती थी जिससे मुझे कुछ सीखने की अपेक्षा होती थी। जैसा कि मैंने कहा था, आप इसे बेहतर समझेंगे जब हम इसके अंत तक पहुंचेंगे। पर मैं ये मांगो मांगो मांगो, जो भी चाहो मांगो वाला वादा चाहती हूं। मैं चाहती हूं जब मैं इस वादे की अविश्वसनीयता को देखती हूं, वो मुझे कुछ भी करने को तैयार करता है जो परमेश्वर मुझे करने को कहे, ताकि मैं भी उस प्रकार की शक्ति प्राप्त करके योग्य बनूं परमेश्वर के साथ प्रार्थना करने में। ये दुखद है।
कि हम में से बहुत से इससे वंचित रह जाते हैं क्योंकि हम अपना कोई घटिया सा रुख त्यागना नहीं चाहते। मैं जाकर उनसे ये नहीं कहूंगी मैं शर्मिंदा हूं, मैं हूं जिसे हमेशा क्षमा मांगनी पड़ती है। अब मैं बिल्कुल नहीं करूंगी और मैं क्षमा नहीं मांगने वाली। अच्छा, तब आप बहुत चीजों से वंचित रह जाएंगी। आपका बुरा रुख आपके साथ होगा, पर बहुत सी चीजें नहीं होंगी। सभी मसीह आत्मिक नहीं होते, बहुत से मसीह कामी होते हैं। इसका मतलब यह है कि उनका उद्धार हुआ होता है पर वे शरीर द्वारा चलते हैं। क्या ये उन्हें स्वर्ग जाने से रोकता है? पहली बात ये कि ये निर्णय मुझे नहीं लेना है क्योंकि मैं नहीं जानती लोग क्या कर रहे हैं, पर हम एक अंदाजा लगा सकते हैं कि स्वर्ग में ऐसे बहुत से लोग होंगे जिन्होंने बहुत अच्छा व्यवहार नहीं किया था जब वे यहां थे, पर वे सचमुच Yesu में विश्वास करते हैं, बहुत विश्वास करते हैं। पर मैं आपको एक बात बता सकती हूं, आप एक शक्तिशाली जीवन नहीं जिएंगे, आप एक प्रसन्न जीवन नहीं जिएंगे, आप शांतिपूर्ण जीवन नहीं जिएंगे, आपके जीवन किसी अन्य के लिए गवाही नहीं होंगे। एक गंभीर मसीह बनने से बहुत वर्ष पहले मैं एक मसीही थी, मैं एक गिरजे जाती थी, मैं अच्छे काम करती थी, मैं गिरजे की कमेटी में थी, मैं हमेशा गिरजे जाती, मेरे बच्चे मसीह स्कूलों में जाते थे और मैं आपको बता सकती हूँ कि मेरा जीवन उस पापी से बिल्कुल अलग नहीं था जो मेरी गली में रहता था। और तो और मैंने अपने रुख से बहुत से लोगों को स्वर्ग से दूर रखा था, क्योंकि जब लोग देखते हैं कि हम गिरजे जाते हैं पर हमारा व्यवहार उनसे बिल्कुल भिन्न नहीं होता, तब कोई सम्मान नहीं होता। और आज हमें जो सबसे बड़ा काम करना है वो ये है कि मसीही जीवन जीना। हमें केवल मसीही जीवन जीना है। माना कि हमसे भूलें होंगी, पर हमें तुरंत परमेश्वर से क्षमा मांगनी चाहिए, हमें इकरार करना चाहिए, अपनी भूल स्वीकार करनी चाहिए। मेरे विचार से ये बहुत महत्वपूर्ण है, विशेष रूप से यदि आपके जीवन में कोई गढ़ हो, वे आपके जीवन में बार बार होता रहता होगा और आपको उससे मुक्ति नहीं मिलती होगी। मेरे विचार से उन बातों में से एक जो बहुत सहायक होती है ये है कि अपनी भूलों को किसी के सामने इकरार करना और उससे प्रार्थना करवाना, क्योंकि शैतान ये बिल्कुल नहीं चाहता कि आप बातों को खुले में लाएं, वे चाहता है कि वे छिपी रहें। रहस्य लोगों को मार देते हैं। वे चकित करता है जो हम अपने साथ करते हैं जब हम बातें छिपाते हैं। आपको इस पूरा सप्ताह परिपूर्ण मनुष्य होने की आवश्यकता नहीं है। कल मैंने पूरा दिन बुरा व्यवहार किया, सचमुच बुरा, पर मुझे सचमुच खुशी है कि परमेश्वर कृपालु है और मुझे क्षमा करने को तैयार है। मैंने इस बारे में उनसे बात की है। आप भी मेरे लिए प्रार्थना कर सकते हैं क्योंकि मुझे उनकी मदद की आवश्यकता है। आमीन। कल आप कैसे थे? ठीक।
ठीक, सचमुच ठीक, बिल्कुल ठीक। भजन छाछठ अठारह। इकरार करना बहुत अच्छा है। मेरे विचार से हमें हर सुबह प्रार्थना करना आरंभ करने से पहले वे करना चाहिए। आप कहें, परमेश्वर यदि ऐसा कुछ है जो मैंने किया था जिससे आपको या किसी और को ठेस पहुंची हो, कृपया उसे इस वक्त सामने लाएं ताकि मैं इकरार कर सकूं, मुक्ति पा लूं। आप जानते हैं मेरा ये, मैं असल में किसी विशेष व्यक्ति को ये नहीं कह रही, पर जानते जो मैं यहां बैठकर देखती हूं, मैं जानती होती हूं कि यहां बैठे इतने लोगों में ऐसे बहुत से लोग होंगे जिन्होंने कई प्रकार के रहस्य रखे हैं। परमेश्वर वैसे भी सब जानते हैं। हम असल में परमेश्वर से छिपा नहीं सकते। जब आप परमेश्वर से अपने पापों के बारे में बात करें, ये मत कहें प्रभु मुझे माफ करें, मैं चूक गया। ये पाप के लिए नया शब्द है, मैं चूक गया। पाप करना मतलब लक्ष्य से भटकना। पर मैं लोगों को ये कहते सुनना नहीं चाहती कि मैं ईर्ष्यालु हूं, मैं ईर्ष्यालु हूं, मैं घृणित हूं, मैं असभ्य थी, मैं निर्दयी थी, मैं स्नेहशील नहीं थी। हमें उसे ये बुलाना अच्छा नहीं लगता जब वे होता है, क्योंकि वे हमें घिनौना लगता है, घटिया लगता है, पर वही क्षमा को और बेहतर बनाता है। <laughs> आमीन। तब जब मेरा दिल परमेश्वर के साथ धर्मी हो, जब वहां कुछ न हो, मेरा दिल धर्मी हो, तब मैं परमेश्वर के पास आकर निर्भरता से मांग सकती हूं। जब शैतान मुझे याद दिलाने की कोशिश करे तुम ये नहीं मांग सकते, जरा सोचो तुमने कल क्या किया था, कहना तुम कुछ भूल रहे हो, मुझे परमेश्वर ने क्षमा कर दिया है, मैं मुक्त हो चुका हूं। भजन छाछठ अठारह, यदि मैं मन में अनर्थ बात सोचता तो प्रभु मेरी न सुनता। याकूब पांच सोलह, इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो, जिससे चंगे हो जाओ, दिल और मन की आत्मिक शैली बन जाए। धर्मी जन की लगातार दिल से की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है। वे सक्रियता से काम करती है। चलिए पीछे चलकर उसका पहला हिस्सा देखते हैं। ये सब एक ही वचन है। तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने पापों, अपनी भूलों, अपनी गलतियों को मान लो और आपको अपने हर पहचान वाले को भी सब नहीं बताना है जो आपने किया है। पर हमें ढोंगी पाखंडी जीवन जीना बंद करना है और असली बनना है। आमीन।
अपने पापों, अपनी भूलों, अपनी गलतियों और अपराधों को इकरार करो और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो। <laughs> लोगों को आंके नहीं, जब आपको पता चले कि उन्होंने कुछ किया है उनके लिए प्रार्थना करें, जिससे चंगे हो जाओ, दिल और मन की आत्मिक शैली बन जाए। धर्मी जन की लगातार दिल से की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है। वे सक्रियता से काम करती है। शैतान चाहता है कि हम गलत काम करें, वे चाहता है हम अपराध और दोष से दबे रहें, कभी उससे न निपटे और उसके बाद दयनीय तरीके से प्रार्थना करें, परमेश्वर यदि आप ये एक काम कर देंगे मैं आपसे कभी कुछ और नहीं मांगूंगा। मुझे उससे नफरत है जो शैतान लोगों के साथ करता है। मैं एक दिन एक दुकान में एक महिला से बात कर रही थी, वो वहां काम करती थी। फिर उसने मुझे पहचाना और मुझे बताया कि वो किस गिरजे में जाती थी। और फिर मैंने उससे ये पूछा कि उन लोगों को उस दुकान में किस प्रकार वेतन मिलता था। मैंने कहा क्या तुम्हें कमीशन मिली है यहाँ घंटों के हिसाब से? उन्होंने कहा मुझे घंटों के हिसाब से पैसे मिलते हैं, पर मुझे एक कोटा नित्यांश पूरा करना होता है और यदि मैं वो कोटा पूरा न करूं और यदि मैं बहुत समय तक अपना कोटा पूरा न करूं तो मेरी नौकरी छूट सकती है। और उसने कहा कई बार ये भयभीत होता है, आप जानते हैं वे सब कर रहे होते हैं और यदि आप छोटा अपना कोटा पूरा नहीं करते आपको नौकरी से निकाल दिया जाता है। मैंने कहा तुम प्रार्थना करके परमेश्वर से मांगो। उसने कहा ऐसा नहीं कर सकते। मैंने कहा प्रार्थना करके परमेश्वर से कहो कि तुम पर अनुग्रह करे। प्रार्थना करो कि जब लोग तुम्हें देखें तो तुम उन्हें अच्छी लगो, कि उनकी तुमसे चीजें खरीदने की इच्छा हो। उसने कहा पर आप अब ये सुनिए, वो महिला तीस वर्षों से गिरजे में थी और उसने मुझसे कहा पर हम पैसों के लिए प्रार्थना नहीं कर सकते, क्यों है ना? ये दुखद था। ऐसे कितने लोग होते हैं इस वक्त मुझे देख रहे कुछ लोग भी जो ये कह रहे हैं आपका मतलब हम उसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। मेरा नाम लेकर कुछ भी मांगो, वे सब प्रस्तुत करके जो मैं हूं। यदि तुम मुझ में रहोगे मेरा वचन तुम में रहेगा। जो चाहे मांग लेना। हम अनुग्रह क्यों नहीं मांग सकते? मुझे बहुत अनुग्रह मिलता है, मुझे वे अनुग्रह मिलता है जो चकित करता है। और इसका कारण ये नहीं कि मैं टीवी पर आती हूं, मैं अनुग्रह मांगती हूं। मैं परमेश्वर से प्रार्थना में अनुग्रह मांगती हूं। अपने जीवन के लगभग हर दिन मैं अनुग्रह के लिए प्रार्थना करती हूं और उनका इकरार करती हूं। मेरे पास समय नहीं है लोगों को प्रसन्न करने की कोशिश करने का, ताकि सब लोगों को मैं अच्छी लगने लगूं। मैंने पहले कुछ वर्ष ये करने की कोशिश की और ये हमें मार देता है, इसलिए मैंने अंत में निर्णय लिया, परमेश्वर आपको ऐसा करना होगा कि मैं उन्हें अच्छी लगूं, क्योंकि मैं ऐसी ही हूं, मैं कुछ नहीं करूंगी।
मुझे विश्वास है कि परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह करते हैं। खुले द्वारों के लिए प्रार्थना करें। प्रार्थना करें कि परमेश्वर वे द्वार खोलें जो आप नहीं खोल सकते और वे बंद करें जिन्हें आप बंद करना चाहते हैं पर नहीं कर सकते। आप सुन रहे हैं ना? परमेश्वर से केवल द्वार खोलने के लिए प्रार्थना न करें, प्रार्थना करें कि परमेश्वर आपके जीवन में वे द्वार बंद करें जिनका बंद होना जरूरी है। <laughs> परमेश्वर के साथ सच्चे बनना आरंभ करें, आपका काम आसान होगा। यदि आप चीजों को वे बुलाना आरंभ करेंगे जो वे हैं, और यदि आपका कोई अच्छा मित्र होगा या कोई साथी या कोई बहन जिस पर आप सचमुच विश्वास कर सकते होंगे और अपने को किसी के प्रति जवाबदेह बनना आरंभ करेंगे और इकरार करेंगे और प्रार्थना की मांग करेंगे, वो जब आप ऐसा करेंगे शैतान आग बबूला होगा, क्योंकि वे चाहता है आप सब कुछ छिपा कर रखें और चेहरे पर नकली मुस्कान लाकर मुखौटा पहने, जब असल में अंदर से आप बर्बादी की कगार पर हों। मैंने अपने जीवन में ये देखा है कि यदि मैं अपने दिन की सही शुरुआत करूं तो बाकी का दिन कहीं बेहतर गुजरता है, और यदि मैं उसकी गलत शुरुआत करूं तो मुझे उसे गलत आरंभ करने के तरीके विजयी होना पड़ता है। इसलिए मैं आज आपको प्रोत्साहित करना चाहती हूं कि परमेश्वर के साथ समय बिताएं। आशा है कि ये शिक्षा आपको प्रार्थना करने के लिए प्रोत्साहित करेगी। हर चीज के बारे में प्रार्थना करें, आपके पास नहीं है क्योंकि आप मांगते नहीं हैं, और अपने प्रत्येक काम में परमेश्वर को सहयोगी बनाएं। याद रखिए, इस सब की शुरुआत मांगने से होती है। याकूब चार दो के अनुसार तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। परमेश्वर का अनुग्रह आप पर बना रहे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।